हेलो फ्रेंड्स, हर्षोल्लास और उमंग भरे इस Holi पर्व पर आइए इस दो दिवसीय त्योहार के बारे में कुछ चर्चा करते हैं और वीडियो के अंत में मैं आपको Holi की कहानी भी सुनाऊंगी। वीडियो को अंत तक देखिएगा, Holi की रोचक जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। Holi राग, अनुराग और रंगों का पर्व है। राग यानी कि संगीत, अनुराग यानी कि प्रेम और रंग तो इसके अभिन्न अंग हैं ही। इस सबको उत्कर्ष तक पहुंचाने वाली प्रकृति भी इस समय अपने रंगीन यौवन के साथ अपने उत्कर्ष पर होती है। फागुन माह में मनाए जाने के कारण Holi पर्व को फागुनी भी कहा जाता है। प्रकृति Holi का त्योहार बसंत पंचमी से ही मनाना प्रारंभ कर देती है। खेतों में पीली सरसों खिल उठती है, बाग बगीचों में फूलों की आकर्षक छटा छा जाती है, खेतों में सुनारी गेहूं की बालियां इठलाने लगती हैं। पेड़ पौधे, पशु पक्षी और मनुष्य सब उल्लास से परिपूर्ण हो जाते हैं। बच्चे, बूढ़े सभी व्यक्ति सब कुछ संकोच और रूढ़ियां भुलाकर ढोलक मंजीरों की धुन के साथ नृत्य संगीत व रंगों में डूब जाते हैं। चारों तरफ रंगों की फुहार फूट पड़ती है। Holi के दिन लोग पुरानी कटुता को भूलकर गले मिलते हैं और फिर से दोस्त बन जाते हैं। एक दूसरे को रंगने और गाने बजाने का दौर दोपहर तक चलता है। इसके बाद स्नान करके विश्राम करने के बाद नए कपड़े पहनकर शाम को लोग एक दूसरे के घर मिलने जाते हैं, गले मिलते हैं और अनेक व्यंजन खिलाते हैं जिनकी तैयारी एक सप्ताह से चल रही होती है। स्वाद से भरे हमारे देश में हर त्योहार में विशेष पकवान बनाए जाते हैं। Holi पर गुंजिया, कांजी बड़े, दही बड़े, मठरी, शक्कर पारे, नमकीन आदि बनाने की परंपरा विशेष रूप से। रंगों के इस त्योहार को फागुन महोत्सव भी कहा जाता है। इसमें पुराने गीतों को ब्रज की भाषा में गाया जाता है। भांग का पान भी Holi की एक विशेष परंपरा है। नशे में मदमस्त होकर लोग एक दूसरे को गले लगाते हैं और सारे गिले शिकवे भुलाकर सभी एक दूसरे के साथ नाचते गाते हैं। हर त्योहार की अपनी एक कहानी होती है। ठीक इसी प्रकार Holi की भी एक कहानी है। Holi दो दिन तक मनाया जाने वाला त्यौहार है। पहले दिन Holika dahan होता है और दूसरे दिन रंग वाली Holi Dhulendi होती है। Holika dahan के पीछे एक कहानी है कि एक हिरण्यकश्यप नाम का राजा था जो खुद को सबसे अधिक बलवान समझता था, इसलिए वह सभी देवताओं से घृणा करता था। उसे देवताओं के भगवान विष्णु का नाम सुनना भी पसंद नहीं था, लेकिन इसका पुत्र प्रहलाद भगवान विष्णु का परम भक्त था। यह बात हिरण्यकश्यप को बिल्कुल पसंद नहीं थी।
वह कई प्रकार से अपने पुत्र को डराता और भगवान विष्णु की उपासना करने से रोकता था, पर प्रहलाद एक नहीं सुनता। उसे अपने भगवान की भक्ति में लीन रहना था। इस सबसे परेशान होकर एक दिन हिरण्यकश्यप ने एक योजना बनाई, जिसके अनुसार उसने अपनी बहन होलिका को अग्नि की वेदी पर प्रहलाद को गोद में लेकर बैठने को कहा, क्योंकि होलिका को वरदान प्राप्त था कि अग्नि उसे जला नहीं सकती। प्रहलाद अपनी बुआ के साथ वेदी पर बैठ गया और अपने भगवान की भक्ति में लीन हो गया। तभी अचानक होलिका जलने लगी और आकाशवाणी हुई, जिसके अनुसार होलिका को याद दिलाया गया कि अगर वह अपने वरदान का दुरुपयोग करेगी तब वह खुद जलकर भस्म हो जाएगी, और ऐसा ही हुआ। प्रहलाद का अग्नि कुछ भी नहीं बिगाड़ पाई और होलिका जलकर भस्म हो गई। प्रजा ने भगवान भक्त प्रहलाद के सुरक्षित बच जाने पर हर्षोल्लास के साथ उस दिन खुशियां मनाई और आज तक इस दिन को Holika dahan के नाम से मनाया जाता है और अगले दिन को रंगों के त्योहार Dhulendi के रूप में मनाया जाता है।
रंगों का यह पर्व आपके जीवन को रंगीन और हर्षमय बनाए। Wish you a very very happy Holi. यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, Life Is Precious को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना भी ना भूलें। Thanks a lot for watching the video. See you soon with a new video.